नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज अनाबेले राठौड़ का रिव्यू। वैसे यह फिल्म मूलतः तमिल में बनी है, इसका नाम अनाबेल सेतुपति है और दीपक सुंदर राजन इसके निर्देशक हैं। हिंदी में यह डब की गई है। अफसोस की बात है कि तापसी पन्नू फिल्म में हीरोइन है और उनकी भी आवाज़ डब की गई है। न जाने क्यों ऐसा हुआ होगा। जो कारण लगता है वो ये कि विजय सेतुपति जो इस फिल्म के हीरो हैं और तापसी पन्नू इस फिल्म की हीरोइन हैं, संभवतः इन दोनों से बड़ी गलती हो गई थी इस फिल्म को चूज करने, इस फिल्म को शूट करने में। और फिर बाद में जो फिल्म बनकर आई होगी उसे देखने के बाद इन दोनों ने यह फैसला किया होगा कि इस फिल्म के साथ हमारा एसोसिएशन कम से कम चर्चित हो तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि फिल्म के प्रचार में भी दोनों नहीं दिखे और न इसकी कोई ज़्यादा चर्चा हुई। अगर आपने यह फिल्म देख ली है तो मेरे साथ आप भी शोक मनाइए, और अगर फिल्म नहीं देखी है तो सोच समझकर ही इसको ऑन कीजिएगा। यह कहने के लिए हॉरर फिल्म है, लेकिन इसमें हॉरर का टेरर है। जी हाँ, यह फिल्म डराती नहीं है, आतंकित करती है। आतंकित ऐसे करती है कि आपको अफसोस होता है कि आपने क्यों इस फिल्म को ऑन किया या क्यों इस फिल्म के बारे में सोचा। हम जो फिल्मों पर लिखते बोलते हैं, उसकी बातें करते हैं, उनके लिए ऐसी फिल्में एक श्राप की तरह होती हैं, कर्स होती हैं, जो हमें देखनी पड़ती हैं और इनसे मूड पॉइजनिंग होती है और शक होता है उन कलाकारों पर जिन पर आप विश्वास करते हैं, जैसे कि तापसी पन्नू और विजय सेतुपति। क्या सोचकर इन दोनों ने फिल्म की होगी। 1948 से लेकर के 2021 तक कहानी आती है, सोच लीजिए इतना लंबा वितान है फिल्म का और कहने के लिए उनके पास कुछ नहीं है। एक महलनुमा घर है जिसे किसी राजा ने अपनी विदेशी पत्नी के लिए बनवाया था और अब वह वीरान है, वहाँ रहने वाले भूत बन चुके हैं। बाद में चोरनी की टीम वहाँ पहुँचती है और कैसे कैसे सारी घटनाएं घटती हैं और फिर फिल्म एक बहुत ही खींच खांच कर ख़त्म होती है।
मुझे भी ताज्जुब होता है क्योंकि तापसी पन्नू से पिछले दिनों बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि मेरी फ़िल्म ये विश्वास जगाती हैं दर्शकों के बीच कि वे आकर मेरी फ़िल्म देखें। लेकिन अगर ऐसी फ़िल्में वे चुनेंगी तो शायद अब वह विश्वास खो देंगी। विजय सेतुपति के साथ भी यही हुआ है। विजय सेतुपति तो हिंदी में आने की तैयारी कर रहे हैं और उनकी फ़िल्में हिंदी में डब हो रही हैं, सब टाइटलिंग हो रही है उनकी। अगर ऐसी फ़िल्में लेकर आएँगे तो वे भी निराश करेंगे। बेहतर है कि इस फ़िल्म को देखने के पहले आप थोड़ा विचार कर लें और सिर्फ़ मेरा ही नहीं, और भी समीक्षकों के रिव्यू देख लें। कई बार मान लेना ठीक होता है, समीक्षकों की राय जान लेना ज़रूरी होता है। यह फ़िल्म कतई मनोरंजन नहीं करती है और ना आपको इंगेज करती है। अफसोस है कि ऐसी फ़िल्में बनती हैं और रिलीज़ भी होती हैं, स्ट्रीम भी होती हैं, हमारे तक पहुंचती हैं, हम उनके बारे में बातें करते हैं, मजबूर हैं, लेकिन आप तो सोच सकते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।